Hello and welcome back. आज हम मुंशी प्रेमचंद जी का बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहे हैं। आज थर्टी फर्स्ट जुलाई उनका वन फोर्टियथ बर्थ एनिवर्सरी है। थर्टी फर्स्ट जुलाई 1880 को मुंशी प्रेमचंद जी का जन्म हुआ था। तो मेरा सविनय निवेदन है कि जो सब्सक्राइबर्स हिंदी साहित्य से रिलेटेड नहीं है वो भी कृपया प्रेमचंद जी के लाइफ हिस्ट्री की ओर नज़र दौड़ाएं, क्योंकि काफ़ी इंस्पिरेशनल है। I know many of my subscribers are not related to Hindi literature. Since my channel is related to research, many of my subscribers are related to other subjects. But whatever, you might have heard of Premchand. You might have, uh, read some of his stories in your during your school days. So that is enough to celebrate Premchand. Every Indian, in fact, should celebrate Premchand. So, uh, it's quite inspirational uh, what all difficulties he had faced throughout his life. That is something worth knowing. So इसलिए मेरा सविनय निवेदन है कि आप भी जब चैनल से जुड़े हैं तो कृपया प्रेमचंद के जीवन के उन संघर्षमय यात्रा की ओर एक नज़र दौड़ाएं और उनकी रचनाओं के बारे में हम चर्चा करेंगे, उन, उन्हें क्या अलग करती है, how he is outstanding from other writers, इस पर हम चर्चा करेंगे। और प्रेमचंद जी की कुछ कहानियों को मैंने पिछले हफ्ते अपलोड किया था। छोटी-छोटी कहानियां हैं लेकिन जीवन से काफ़ी गहराई से जुड़ी हुई हैं। तो आपके लिए जो, जिनके पास वक्त होगा, 10 या 15 मिनट की बात है, उन कहानियों से भी आप गुजरिए, तभी उस लेखक की महानता से हम परिचय पा सकेंगे। तो देखते हैं प्रेमचंद जी के जीवन की कुछ झांकियाँ।
भारत के यथार्थ के चितेरे अमर कथाशिल्पी मुंशी प्रेमचंद। आज 31 जुलाई उपन्यास सम्राट प्रेमचंद जी की 140वीं जयंती। ऐसे महान हस्ती जिन्होंने उपन्यास कला या यूँ कहें कथा साहित्य को एक नया रुख दिया, जिन्होंने कथा को जीवन से जोड़ा, उसे यथार्थ के धरातल पर ला खड़ा किया, जो किसानों एवं मजदूरों के वक्ता बने, जो दरिद्रता में जन्मे, दरिद्रता में पले और मरते दम तक एक निष्ठता से लेखन कार्य में लगे रहे।
कलम के सिपाही, लेकिन खुद को कलम का मजदूर मानने वाले प्रेमचंद। बीमारी की हालत में भी मृत्यु के कुछ दिन पहले तक वे अपने कमज़ोर शरीर को लिखने के लिए मजबूर करते रहे। मना करने पर कहते, मैं मजदूर हूँ, मजदूरी किए बिना मुझे भोजन करने का अधिकार नहीं। यही बात प्रेमचंद जी को अमर बनाती है। जिनके नाम पर हिंदी साहित्य का एक युग का नामकरण किया गया और जिनके उपन्यास गोदान को भारत के लगभग सभी विश्वविद्यालयों में पढ़ाया जाता है, जो उर्दू में लिखते थे, हिंदी में लिखते थे और कहा जाता है उपन्यासों की रूपरेखा अंग्रेज़ी में तैयार करते थे। ये स्वतंत्रता से पूर्व नाइनटीन ट्वेंटीज़ थर्टीज़ की बात है। प्रेमचंद जी का जीवन हमेशा संघर्षों से घिरा रहा और उनका जीवन संघर्ष ने हमारे लिए सीखने के लिए काफ़ी कुछ छोड़ रखा है। ऐसे महान कथाकार के जीवन की कुछ झांकियाँ प्रस्तुत करना चाहूँगी। यद्यपि आज 21वीं सदी में उत्तराधुनिक सैद्धांतिकी पाठ केंद्रित है और लेखक की मृत्यु की घोषणा किए जा रही है, डेथ ऑफ एन ऑथर की बात हो रही है, जहाँ क्या लिखा गया है उस पर फोकस किया जाता है, न कि किसने लिखा है। लेकिन भारतीय संदर्भ में लेखन और उसके पीछे की जो लगन है, जो परिस्थितियाँ हैं, उसे लेखक से भला पृथक करके कैसे देखा जा सकता है। अतः आज हम उनके साहित्यिक सृष्टियों पर विचार करेंगे ही, साथ ही उनके व्यक्तिगत जीवन की कुछ झांकियाँ एवं उन पर लगाए गए कुछ आरोपों पर भी प्रकाश डालेंगे। तो चलते हैं उनके गांव लम्ही। प्रेमचंद जी का जन्म उत्तर प्रदेश में वाराणसी के पास लम्ही नामक एक छोटे से गांव में हुआ 31 जुलाई 1880 को। ये जो आप देख रहे हैं वो प्रेमचंद स्मारक है, जहां उनका घर हुआ करता था और पास में ही लाइब्रेरी है जहां उनकी सभी किताबें उपलब्ध हैं। वास्तव में प्रेमचंद की कुछ अमर रचनाओं, कुछ कहानियों और कुछ उपन्यासों पर ही हमारा ध्यान हमेशा जाता है, लेकिन उन्होंने करीब 300 कहानियाँ लिखी और कई ऐसे कहानियाँ लिखी जिनके बारे में हमें ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन वो सभी रचनाएँ यहाँ उपलब्ध है। लेखक का ये जो घर है वो लम्ही में है, वाराणसी के पास एक छोटा सा गांव है। पिता अजायब लाल डाकखाने में नौकरी करते थे, सज्जन पुरुष थे, गीता का नियमित रूप से पाठ करते थे और लोग उन्हें निष्पक्ष और ईमानदार मानते थे। माँ आनंदी देवी पढ़ी लिखी और समझदार थी, लेकिन विशेष स्वस्थ न थी। उन्होंने तीन पुत्रियों को जन्म दिया, जिनमें से दो की मृत्यु बचपन में ही हो गई और प्रेमचंद का जन्म इन पुत्रियों के बाद हुआ।
प्रेमचंद जी का असली नाम धनपत राय रखा गया और गाँव वालों की धारणा थी कि तीन पुत्रियों के बाद जन्म लेने वाला पुत्र माता या पिता के लिए दुर्भाग्य लाता है और यह धारणा कुछ हद तक सही भी साबित हुई। जब धनपत राय आठ नौ साल के थे, तब उनकी माता का देहांत हो गया और पिता अजायब लाल ने दूसरा विवाह किया। पिता के पुनर्विवाह के संबंध में प्रेमचंद जी के ही शब्दों में, मेरे पिता जीवन पथ पर बहुत संभल कर चले, पर अंतिम दिनों में लड़खड़ा गए। प्रेमचंद के अनुसार पिता की दूसरी शादी सचमुच एक बड़ी भूल थी। इससे भी बड़ी भूल उन्होंने यह की कि अपनी नई पत्नी के दबाव में आकर प्रेमचंद का विवाह मात्र 16 वर्ष की अवस्था में कर दिया और दुर्भाग्यवश प्रेमचंद के विवाह के एक वर्ष बाद ही पिता का भी देहांत हो गया और मात्र सत्रह वर्ष की आयु में प्रेमचंद के ऊपर अपनी पत्नी, विमाता और उनके दो बच्चों तथा एक भाई के भरण पोषण का भार आ पड़ा। हालत अच्छी न थी। परिवार की जो कुछ जमा पूंजी थी, अजायब लाल की छः महीने की बीमारी में स्वाहा हो चुकी थी। जब प्रेमचंद जी के पिता की मृत्यु हुई तब वे नवीं कक्षा में पढ़ रहे थे और परीक्षा अत्यंत निकट थी। इसके लिए उन्हें काशी में ट्यूशन का सहारा लेना पड़ा। वे सवेरे आठ बजे घर से रवाना होते और अक्सर देर से विद्यालय पहुँचते। साढ़े तीन बजे विद्यालय से निकलकर वे एक बच्चे को पढ़ाने जाते। वहाँ से उन्हें छः बजे छुट्टी मिलती और बड़ी तेज़ी से चलने पर भी वे आठ बजे रात से पहले घर नहीं पहुँच पाते। जो कुछ रूखा सूखा घर में रहता खाकर वे मिट्टी के एक चिराग की रोशनी में पढ़ने बैठ जाते। खैर, किसी तरह मैट्रिक परीक्षा पास की और कॉलेज में दाखिला लेने की बड़ी चाह थी, लेकिन परीक्षा चूँकि उन्होंने मात्र द्वितीय श्रेणी में पास की थी, इसलिए कॉलेज में फ़ीस माफ़ नहीं हो सकती थी। क्वींस कॉलेज में उनकी भर्ती संभव न थी। बड़ी मुश्किल से काफ़ी भटकने के बाद एक सिफारिशी चिट्ठी लेकर पास के ही एक दूसरे कॉलेज में पहुँचे, जो उन्हीं दिनों खुली थी। लेकिन वहाँ की योग्यता परीक्षा में गणित में फेल हो गए और प्रेमचंद का कॉलेज में पढ़ने का सपना मानो तितर बितर हो गया। लेकिन वे हार मानने वाले न थे। उन्होंने शहर जाकर ट्यूशन पढ़ाने एवं अपने गणित को सुधारने की ठान ली। एक वकील के बेटे को ट्यूशन पढ़ाते और वहीं एक अस्तबल के ऊपर एक कमरे में रहने लगे और पुस्तकालय जाकर गणित ठीक करने का प्रयास करने लगे।
और यहीं पुस्तकालय में प्रेमचंद का गहरा झुकाव साहित्यिक रचनाओं की ओर हुआ और उनकी ज़िंदगी ने एक यू टर्न लिया। गणित पीछे छूट गया। शायद ज़िंदगी नहीं चाहती थी कि वे जोड़ घटाव में अपनी ज़िंदगी बिता दें। उसने उनके मानस को एक दूसरी ही दिशा में प्रवृत्त कर दिया। पुस्तकों से उन्होंने जो कुछ सीखा, सो सीखा। गरीबी और कठिनाइयों ने भी उन्हें बहुत कुछ सिखाया। कई बार भूखों रहना पड़ा। अंत में गणित की दो रुपये की एक पुस्तक आधी कीमत पर बेचने के लिए एक पुस्तक विक्रेता के पास गए। वहीं एक ईसाई मिशनरी स्कूल प्रधानाध्यापक से मुलाकात हुई और उन्होंने प्रेमचंद को चुनारगढ़ के अपने विद्यालय में अध्यापक की नौकरी दिला दी। स्कूल क्रिश्चियन मिशनरियों का था और प्रेमचंद के विचार अंग्रेज़ों के विरुद्ध थे। यह बात सन 1900 की है और कुछ समय बाद ही प्रेमचंद ने वहाँ की नौकरी छोड़ दी। बाद में उन्हें सरकारी स्कूल में नौकरी मिल गई। सन 1902 में इलाहाबाद में मॉडल ट्रेनिंग स्कूल में उन्हें उच्चतर प्रशिक्षण के लिए चुना गया और इस स्कूल में उन्होंने स्थायी जूनियर अंग्रेजी शिक्षक की परीक्षा पास की। हिंदी एवं उर्दू की विशेष परीक्षाएँ भी उन्होंने इसी बीच पास की। स्वाध्याय से परीक्षा पास करना और ज्ञान अर्जित करना, ये उस ज़माने में था जब गूगल सर्च की कोई गुंजाइश ही न थी, न ही ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म्स उपलब्ध थे। प्रेमचंद जैसे लेखक की जीवन झांकी से यही सबसे बड़ी सीख है जो हम अपना सकते हैं। इसी बीच उनमें लिखने का शौक़ पैदा हो गया था और छोटी मोटी पत्रिकाओं में उनकी रचनाएँ प्रकाशित हो चुकी थी। ये रचनाएँ वे नवाब राय के नाम से लिखते थे। तो ध्यान देने की बात है, उनका वास्तविक नाम धनपत राय था और प्रारंभिक रचनाएँ नवाब राय के नाम से लिखते थे। इधर नवाब राय पत्रकारिता और साहित्य के क्षेत्र में जितनी संतोषजनक प्रगति कर रहे थे, उधर उनकी पारिवारिक जीवन उतना ही असंतोषजनक और कटु होता जा रहा था। उनकी पत्नी स्वभाव से थोड़ी कर्कशा थी। उनकी सौतेली माँ उसकी पत्नी से अच्छा व्यवहार नहीं करती थी। ऊपर से उनकी पत्नी की घर की दूसरी स्त्रियों से पटती भी न थी। जब कभी धनपत राय घर आते तो उन्हें शिकवे शिकायत और कचकच सुननी पड़ती। फलतः उनका दिल दुख जाता और शांति भंग हो जाती। उनकी पत्नी ने गृह कलह से तंग आकर आत्महत्या करने की कोशिश की। वैसे उन्हें किसी तरह बचा तो लिया गया, पर उन्होंने मायके जाने की ज़िद पकड़ ली। लोग समझा बुझाकर हार गए, कोई फल न निकला। आखिर धनपत राय ने उन्हें मायके भिजवा दिया। अब ना तो धनपत राय उन्हें लिवा लाने को राजी थे और न वे बिन बुलाए आने को तैयार थीं। दोनों की मुलाकात फिर कभी नहीं हुई।
कुछ समय बाद धनपत राय की दूसरी शादी का सवाल उठा तो धनपत राय ने एक विधवा से विवाह करने की ठान ली। वे स्वयं विधवाओं के पुनर्विवाह के प्रबल समर्थक थे। सो विवाह की बात उठने पर उन्होंने कथनी को करनी में बदलने का फैसला किया। उन्होंने एक ऐसी नारी से विवाह किया जो मात्र 11 वर्ष की अवस्था में विधवा हो गई थी। 1908 में उनका कहानी संग्रह सोजे वतन नाम से प्रकाशित हुआ, जिसमें अधिकतर देशभक्तिपूर्ण कहानियाँ थीं। सोजे वतन के प्रकाशन ने अंग्रेज़ों को खफा किया। उस पर सेडिशन का आरोप लगाया गया, अर्थात राजद्रोह का आरोप लगाया गया। अंग्रेज़ कलेक्टर ने धनपत राय के पास तुरंत मुलाकात करने के लिए पैगाम भेज दिया। अंग्रेजी अफसर ने सोजे वतन की एक एक कहानी का आशय पूछा और अंत में बिगड़ कर बोले, तुम्हारी कहानियों में सेडिशन भरा हुआ है। अपने भाग्य को बखानो कि अंग्रेजी अमलदारी में हो। मुगलों का राज होता तो तुम्हारे दोनों हाथ काट दिए जाते। अंत में फैसला यह हुआ कि सोजे वतन की सारी प्रतियां सरकार के हवाले कर दिए जाएं। एक हज़ार प्रतियां छपी थी और मुश्किल से तीन सौ बिकी थीं। बात यहाँ तक नहीं रुकी, उन पर यह पाबंदी लगा दी गई कि अधिकारियों से अनुमति लिए बिना भविष्य में वे कुछ न लिखेंगे। जब उन्होंने यह बात अपनी पत्नी को बताई तब प्रश्न हुआ, तो तुम अब कुछ न लिखोगे? लिखूंगा क्यों नहीं, पर नए नाम से, नवाब राय ने उत्तर दिया, और यह नया नाम हुआ प्रेमचंद। इस नए नाम ने देश और मानवता के प्रति उनके प्रेम पर विरोधियों के लिए पर्दा डाल दिया। एक और नवाब राय समाप्त हुए और दूसरी ओर प्रेमचंद ने जन्म लिया। अब तक विषम विवाह और विधवा विवाह जैसी समस्याओं से प्रेमचंद परेशान थे। अब एक नई बुनियादी समस्या उनके सामने उभरी, एक राष्ट्रीय भाषा के माध्यम से देश को एकताबद्ध करने की समस्या। इस दृष्टि से उन्होंने कुछ कहानियाँ लिखी जो हमीरपुर इलाके में प्रचलित लोक कथाओं पर आधारित थी। नौकरी के सिलसिले में उन्हें कई दौरों पर जाना पड़ता और बाल्यावस्था में अभावों से घिरे होने के कारण उनका मन बहुत जल्दी डोल जाता था, खासकर खाने पीने की चीज़ों को देखकर। जिस क्षेत्र में उन्हें दौरा करना पड़ता था उसकी आबो हवा भी उन्हें माफिक नहीं पड़ती थी। वहाँ ताज़ा सब्जियाँ भी उपलब्ध नहीं थी। लगातार कई दिनों तक वे अरबी खाने को विवश हो जाते थे, जिसे पचाना कठिन होता है। इन सब बातों के कारण प्रेमचंद पेचिश के मरीज़ बन गए। उन्होंने बहुत इलाज कराया, बेहद एहतियात बरता, पर पेचिश ने मरते दम तक उनका साथ न छोड़ा।
अपनी बीमारी का जिक्र करने पर उन्हें बस्ती हाई स्कूल में नियुक्त कर दिया गया। बस्ती में उनके जीवन में एक नया मोड़ आया। वहाँ के तहसीलदार मन्नन द्विवेदी से उनकी आत्मीयता बढ़ी और उनकी प्रेरणा से उन्होंने हिंदी में लिखना शुरू किया। इस बीच उनकी रचनाएं कानपुर के प्रताप और इलाहाबाद की सरस्वती में नियमित रूप से प्रकाशित होने लगी। बस्ती से फिर उनका स्थानांतरण गोरखपुर को हुआ। यहाँ वे प्रसिद्ध साहित्यकार, देशभक्त और समाज सेवक महावीर प्रसाद पोद्दार के संपर्क में आए। पोद्दार जी की प्रेरणा से ही प्रेमचंद पुनः उपन्यास लेखन की ओर प्रवृत्त हुए। बीए की परीक्षा प्रेमचंद जी ने यहीं रहकर पास की। उन्होंने सेवा सदन की रचना आरंभ की और प्रकाशनोपरांत सेवा सदन को हिंदी जगत में बड़ा मान मिला, किंतु इसी बीच उनके स्वास्थ्य में कोई सुधार न हुआ। पोद्दार जी और दूसरे कुछ मित्रों की सलाह से उन्होंने जल चिकित्सा आरंभ की। तीन चार महीने तक यह चिकित्सा चली, पर उनकी हालत सुधारने के बजाय और बिगड़ गई। अब वे चलने फिरने में भी कमज़ोरी अनुभव करने लगे। प्रेमचंद जी को उनकी बीमारी का जिक्र बिल्कुल पसंद न था। एक बार यूं हुआ कि श्री दशरथ प्रसाद द्विवेदी जी ने उनकी पीली सूरत देखकर खेद के साथ कहा, बाबूजी आप तो बिल्कुल पीले पड़ गए हैं, कोई इलाज कराइए। तो पता है प्रेमचंद जी ने क्या कहा उनके ही शब्दों में, मुझे अपनी बीमारी का जिक्र बहुत बुरा लगता था। मैं भूल जाना चाहता था कि मैं बीमार हूँ। जब दो चार महीने का ही ज़िंदगी से नाता है तो क्यों ना हंसकर मरूं। मैंने चिढ़कर कहा, मर ही तो जाऊंगा भाई, या और कुछ, मैं मौत का स्वागत करने को तैयार हूँ। द्विवेदी जी बेचारे लज्जित हो गए। मुझे बाद में अपनी उग्रता पर बड़ा खेद हुआ। जालियांवाला बाग के हत्याकांड ने देश के करोड़ों लोगों को विचलित कर दिया था। प्रेमचंद भी इससे क्षुब्ध हो गए। उन्हीं दिनों गांधी जी ने गोरखपुर का दौरा किया। शहर, देहात सभी जगह से जनता दौड़ी चली आती थी गांधी जी की बातों को सुनने। और प्रेमचंद के शब्दों में, महात्मा जी के दर्शनों का यह प्रताप था कि मुझ जैसा मरा हुआ आदमी भी चेत उठा। उसके दो चार दिन बाद ही मैंने अपनी बीस साल की नौकरी से इस्तीफ़ा दे दिया।
इस बीच वे अपने गांव लम्ही चले गए। लम्ही में प्रेमचंद का जीवन बहुत सीधा साधा था। वे गांव वालों से बड़े प्रेम से मिलते जुलते और बातचीत करते। गांव वालों को आश्चर्य होता, प्रेमचंद आखिर करते क्या हैं? गप्पे हाँकने के सिवा कोई धंधा तो दिखता नहीं। बीच उन्होंने मारवाड़ी हाई स्कूल के प्रधानाध्यापक पद का कार्यभार ग्रहण किया। बाद में स्कूल के मैनेजर काशीनाथ के साथ मतभेद होने के कारण उन्हें काफ़ी क्लेश पहुंचा और आखिर प्रेमचंद मारवाड़ी हाई स्कूल से त्याग पत्र देकर काशी आ गए। बाद में उनकी नियुक्ति काशी विद्यापीठ में प्रधानाध्यापक के पद पर हुई, लेकिन वहाँ भी वे अधिक समय तक नहीं टिक सके। उन्होंने पद त्याग कर दिया और अपने सरस्वती प्रेस में काम में लग गए। प्रेस चलाने में प्रेमचंद जी को कई आर्थिक संकटों का सामना करना पड़ा। प्रेमचंद जी को प्रेस से मुनाफा तो क्या, उल्टे किताबों से होने वाली आमदनी भी उसी में लग जाती। प्रेस को चलाने के लिए व्यावसायिक बुद्धि की ज़रूरत थी, जो कि प्रेमचंद में न के बराबर थी। प्रेस में हो रहे नुकसान ने प्रेमचंद को काफ़ी परेशान किया। एक और घाटा हो रहा था और दूसरी ओर प्रेस में आर्थिक सहायता जिन्होंने दिया, वे अपना रुपया वापस मांगने लगे। अवस्था ऐसी थी कि मूल रकम तो क्या, उस पर सूद भी दे सकना उनके लिए संभव न था। अब रास्ता यही था कि कहीं नौकरी करके प्रेस का कर्ज चुकाए। उन्होंने यही किया भी। इस बीच साहित्यिक पत्रिका निकालने की उनकी साध पूरी करने के लिए उन्होंने हंस नामक पत्रिका आरंभ की। प्रेमचंद लखनऊ और काशी के बीच भागदौड़ करते रहे, कभी प्रेस के स्थानांतरण को लेकर तो कभी हंस के प्रकाशन के संबंध में। इस बीच वे नमक सत्याग्रह में भी संबद्ध हुए। प्रेमचंद स्वयं युवा सत्याग्रहियों को धोती कुर्ता, गांधी टोपी और पुष्पहार पहनाते। उनकी धर्मपत्नी शिवरानी देवी ने महिला मंडलों का संगठन किया। प्रेमचंद स्वयं भी गिरफ्तार होने की तैयारियां कर रहे थे, पर तभी शिवरानी देवी गिरफ्तार हुई और उन्हें दो महीने की कैद की सज़ा हो गई। जिन दिनों प्रेमचंद लखनऊ में थे, उनकी प्रसिद्धि चरम सीमा पर पहुंच चुकी थी। कुछ ईर्ष्यालु हिंदी लेखक उन्हें नीचा दिखाना चाहते थे। इस उद्देश्य से उन्होंने एक अभियान भी चला रखा था।
उनका कहना था कि प्रेमचंद की सर्वोत्तम पुस्तकें दूसरी पुस्तकों की महज नकल थी, इसलिए उन्हें लिखना बंद कर देना चाहिए। उनके कथनानुसार प्रेमाश्रम जो उपन्यास था प्रेमचंद का, उनका आधार रिसरेक्शन नामक पुस्तक थी और रंगभूमि उनका उपन्यास वो वैनिटी फेयर की नकल थी। लेकिन यह आंदोलन ज़्यादा न चल सका, उनके इरादे पूरे न हुए। हंस पत्रिका में अब भी घाटा हो रहा था, सरस्वती प्रेस का भी यही हाल था। कुछ ही समय में कागज़ वालों के बिल और कर्मचारियों की बकाया मजदूरी ने उन्हें ज़बरदस्त संकट में डाल दिया। इसी समय वरदान के रूप में बम्बई के एक फिल्म निर्माता का प्रस्ताव आया, जो सेवा सदन पर फिल्म बनाना चाहते थे। प्रस्ताव आकर्षक था, खासकर दोनों पत्रों को जीवित रखने के ख्याल से। इस बीच उनकी पत्नी और मित्रों ने एक पत्र को बंद कर देने की सलाह दी थी, पर वे न माने। फलतः दोनों पत्रों को जीवित रखने के उद्देश्य से वे बम्बई चले गए, फिल्मों के लिए पटकथा लिखने लगे। फिल्म जगत मनोरंजन का जगत था, जहाँ शुद्ध साहित्यिक से ज़्यादा आर्थिक एवं व्यावसायिक मुनाफा की तरफ ही सबका ध्यान था। फिल्मों को प्रेमचंद जहाँ दीन दुखियों के उपकार का साधन मानते थे, वहाँ मालिक लोग धन कमाने का एक अच्छा जरिया ही मानते थे। प्रेमचंद फिल्मों में अश्लीलता भरने के कट्टर विरोधी थे। इस प्रकार उपन्यास सम्राट को फिल्म सम्राटों से लोहा लेना पड़ा। फिल्म सम्राट मालिक थे और उपन्यास सम्राट नौकर, इसलिए जाहिर है फिल्म सम्राट जीतते। वैसे भी प्रेमचंद की पटकथा पर आधारित फिल्में असफल भी रही। उदाहरण स्वरूप मिल मजदूर, जिसमें मालिकों की इच्छा के अनुसार बेहद परिवर्तन किए गए और जिसके मामले में सेंसर बोर्ड ने भी प्रेमचंद के साथी मजदूरों के बजाय करोड़पति मालिकों का साथ दिया। अतः प्रेमचंद ने फिल्म लोक से विदा ले ली और काशी आकर अपना सुप्रसिद्ध उपन्यास गोदान लिखा। बम्बई में प्रेमचंद को कई नई बातों की प्रेरणा मिली। उनमें से एक थी विभिन्न भारतीय भाषाओं के लेखकों की एकता। वे इस बात की ज़रूरत महसूस करने लगे थे कि उन्हें एक दूसरे के निकट संपर्क में आना चाहिए और लेखकों का एक अखिल भारतीय मंडल बनना चाहिए। फलस्वरूप भारतीय साहित्य परिषद का जन्म हुआ। इस परिषद की बैठक महात्मा गांधी की अध्यक्षता में हुई और प्रेमचंद ने हंस को परिषद का मुखपत्र बनाने का प्रस्ताव रखा। प्रस्ताव स्वीकृत हुआ। हंस पत्रिका का भार परिषद ने स्वीकार कर लिया और इसका संपादन कन्हैयालाल माणिकलाल मुंशी और प्रेमचंद संयुक्त रूप से करने लगे।
लेकिन दुर्भाग्यवश इन दोनों के बीच मतभेद पैदा हुआ। हिंदी, उर्दू और हिंदुस्तानी को लेकर उर्दू और हिंदी के झगड़े में प्रेमचंद की स्थिति शोचनीय थी, क्योंकि वे हिंदुस्तानी के समर्थक थे। हंस पत्रिका की छपाई सरस्वती प्रेस में होती थी, जो काशी में था और प्रेमचंद जी के अधीन था। लेकिन बाद में यह राय उठी कि काशी में छपाई करना अधिक खर्चीला है, इसलिए सस्ता साहित्य मंडल दिल्ली को छपाई की व्यवस्था सौंपी जाए और पत्रिका का संपादन वर्धा से हो। यह बात प्रेमचंद को पसंद न आई और उन्होंने हंस की वापसी की मांग रखी। परिषद का मत था कि हंस यदि वापस किया जाए तो उसकी देनदारियां भी प्रेमचंद ग्रहण करें, और प्रेमचंद वैसे भी काफ़ी आर्थिक संकट में थे। इसी बीच वे बीमार पड़े और दुर्भाग्यवश हंस पर एक हज़ार रुपये जमानत की मांग हुई सरकार की तरफ से। हुआ यूँ कि सेठ गोविंददास का एक राजद्रोहात्मक नाटक हंस में प्रकाशित हुआ था और सरकार ने एक हज़ार रुपये जमानत की मांग की। परिषद ने इससे बचने का यह तरीका निकाला कि हंस का प्रकाशन बंद कर दिया जाए। प्रेमचंद को जब इसकी सूचना मिली तो वे काफ़ी दुखी हुए। उनका स्वास्थ्य और बिगड़ता गया। हंस के भविष्य ने उनकी मानसिक पीड़ा कई दुगुना बढ़ा दी। अंत में उन्होंने अपनी पत्नी से जमानत की रकम जमा कर देने को कहा। ऐसा ही किया गया, पर प्रेमचंद चिंता मुक्त न हो सके। परिवार के साथ साथ हंस के भविष्य ने उन्हें परेशान किए रखा। अपनी ज़िंदगी के बारे में प्रेमचंद जी की ज़बानी सुनते हैं। ज़िंदगी मेरे लिए हमेशा काम रही है। काम काम काम। मैं जब सरकारी नौकरी में था तब भी अपना सारा समय साहित्य को देता था। मुझे काम करने में मज़ा आता है। पस्ती के क्षण आते हैं जब पैसे की समस्या आ खड़ी होती है, वरना मैं अपने भाग्य से संतुष्ट हूँ। अपने प्राप्य से अधिक मुझे मिला। आर्थिक दृष्टि से असफल हूँ। व्यवसाय मैं नहीं जानता और तंगी से मुझे कभी छुटकारा नहीं मिलता। मैं कभी पत्रकार नहीं रहा, लेकिन परिस्थितियों ने मुझे जबरन बनाया और जो कुछ मैंने साहित्य में कमाया था, जो कि बहुत नहीं था, सब पत्रकारिता में गंवा दिया।
और 8 अक्टूबर 1936 को जब हंस का नया अंक प्रकाशित होने जा रहा था, प्रेमचंद, जिन्होंने एक पत्रकार के रूप में जीवन आरंभ किया, जो हिंदी के साथ साथ उर्दू के भी सर्वोपरि कथाकार बने, जिन्होंने दलित स्त्रियों, किसानों और हरिजनों की दारुण व्यथा को वाणी दी और देश की स्वतंत्रता के लिए जिन्होंने अनवरत संघर्ष किया, परलोक सिधार गए। उन दिनों वे मंगलसूत्र नामक उपन्यास की रचना कर रहे थे, जो अंततः अधूरा ही रह गया। कथा सम्राट मुंशी प्रेमचंद के जीवन को आधार बनाकर सबसे अधिक जीवनियाँ लिखी गई। उनकी पत्नी शिवरानी देवी ने प्रेमचंद घर में नाम से अट्ठासी उपशीर्षकों के अंतर्गत प्रेमचंद के बचपन से लेकर अंतिम दिन तक के संघर्षमय जीवन की पूरी ईमानदारी एवं सच्चाई के साथ प्रस्तुत किया। फिर उनके पुत्र अमृत राय ने कलम का सिपाही नाम से उनकी जीवनी लिखी, जो एक सृजनात्मक उपलब्धि माना जाता है। मदन गोपाल कृत कलम का मजदूर फिर लिखी गई उनकी जीवनी है और चरित नायक के संघर्षमय जीवन की तेजोदृप्त छवि इसमें अंकित की गई है। और समीक्षकों का मानना है सामग्री संकलन की दृष्टि से यह कृति कलम का सिपाही की तुलना में अधिक प्रामाणिक है। उसके बाद कमल किशोर गोयंका ने प्रेमचंद विश्वकोश भाग वन और प्रेमचंद के बाद शायद निराला ही ऐसे साहित्यकार हैं जिनके जीवन पर एकाध कृतियाँ प्राप्त होती हैं। मुंशी प्रेमचंद जी के वन थर्टी सिक्स्थ बर्थ एनिवर्सरी में गूगल ने अपना डूडल उनके लिए डेडिकेट किया और खबर इस तरह आई। Google India has dedicated its doodle today to the great writer Munshi Premchand, marking his 136th birth anniversary. Today's homepage celebrates a man who filled many pages of a different kind with words that would forever change India's literary landscape. The doodle is inspired from his last famous novel Godan. It shows the Upanyas Samrat in a rural setting which has been the backdrop of most of his work. His last and most famous novel, Godan, inspired today's doodle, which shows Premchand, sometimes referred to as Upanyas Samrat or Emperor among novelists, bringing his signature working class characters to life. The illustration pays tribute to the multitude of important stories he told. That's what Google said.
अगर कोई पूछे वो क्या तत्व है जो प्रेमचंद जी को इतना महान बनाती है, तो हम तो यही कहेंगे कि वो एक ट्रेंड सेटर थे। चली आ रही लीक से हटकर उन्होंने लिखा, साहित्य को समाज से जोड़ा, यथार्थ के धरातल पर ले आए। अब इस पर चर्चा करेंगे तो एक बात देखना जरूरी है कि उस समय की परिस्थिति क्या थी, उस समय उपन्यास में क्या लिखा जाता था। देखिए, ये स्वतंत्रता प्राप्ति के पूर्व की बात है, नाइनटीन ट्वेंटीज थर्टीज की बात है। उस समय उपन्यास पढ़ना भी एक जुर्म माना जाता था, लड़कियों को तो पढ़ना, पढ़ने में एकदम मनाही थी। ऐसा माना जाता था कि कोई बुरी हरकत कर रहे हैं उपन्यास पढ़ने पर। और उस समय उपन्यास के नाम पर जो छाया हुआ था, समाज में जो फैला हुआ था, वो ययारी उपन्यास थे, तिलस्मी उपन्यास थे और जासूसी उपन्यास। और इन उपन्यासों में एकदम मनोरंजन भरा हुआ था। और इन उपन्यासों के पीछे थे तीन प्रमुख हस्तियां, देवकी नंदन खत्री, किशोरीलाल गोस्वामी और गोपाल राम गहमरी। तो ये जो उपन्यास थे तिलस्म भरे, जो ययारी उपन्यास थे या फिर कहें जासूसी उपन्यास थे, ऐसा नहीं था कि केवल यही लिखा जा रहा था। एक तरफ परीक्षा गुरु और देवरानी जेठानी जैसे भी उपन्यास लिखे जा रहे थे, थे एकदम जो एकदम आदर्श पर केंद्रित था, एक मनोरंजन पर आधारित था और दूसरी एक धारा भी थी जो केवल आदर्श पर, कट्टर आदर्शवादी थे। देवकी नंदन खत्री के जो उपन्यास हैं, जो चंद्रकांता संतति इतनी फेमस थी कि कहा जाता है उसे पढ़ने के लिए मात्र कई लोगों ने हिंदी सीखी। उस समय क्या था, साहित्य में, साहित्यिक जगत में हिंदी और उर्दू का कुछ झगड़ा चल रहा था। कोई कहता है उर्दू श्रेष्ठ है तो कोई कहता है हिंदी। तो ऐसे में चंद्रकांता संतति इतनी हिट हो गई थी कि उसे पढ़ने के लिए कई लोगों ने हिंदी सीखी। और ऐसे में प्रेमचंद ने अपने उपन्यासों में समाज में जो समस्याएं थी उस समय की, उस पर लिखना शुरू किया। और प्रेमचंद जी ट्रेंड सेटर इसलिए थे कि उनके उपन्यास में केवल समस्याएं नहीं थी, मनोरंजन के तत्व भी थे और ये जो आदर्शवादी तत्व भी थे, यथार्थवादी तत्व भी थे। तो इसलिए प्रेमचंद लीक से हटकर चले और प्रेमचंद इसीलिए एक ट्रेंड सेटर माने जाते हैं। और उनके उपन्यास हम सबको पता है, जैसे हमने उन्होंने सेवा सदन में अगर वैश्या समस्या को लिया, जो उस समय एक अपने आप में एक बड़ी बात थी, वैश्याओं की समस्याओं को एक साहित्यिक जगत में लाना, वो अपने आप में एक बड़ी बात थी। फिर आप देखेंगे बेमेल विवाह, अनमेल विवाह जो निर्मला में उन्होंने लिया, फिर रंगभूमि में और एक अलग इश्यू लिया। गोदान जो उनका सर्वश्रेष्ठ उपन्यास है, आप जानते हैं किस पर आधारित है, कृषकों का महाकाव्य है। अक्सर कहा जाता है कि प्रेमचंद किसानों के बारे में लिखते थे ज़्यादा, मजदूरों के बारे में, गरीबों के बारे में, उनके दुख दर्द उन्होंने ज़्यादा दिखाया है। लेकिन आप अगर गहराई से उनकी रचनाओं की ओर जाएँ, उनके एक एक उपन्यास की ओर जाएँ, तो आप पाएँगे उसमें इतनी सारी बातें प्रेमचंद जी ने उस समय लिखी 1930s में। ये आपको हमेशा याद रखना है कि वो टाइम, वो काल जो था 1930s में उन्होंने जो लिखा, वो इतने दीर्घ दृष्टि थी उनकी कि जो उन्होंने उस समय लिखा वो बाद में इतने सालों बाद भी एकदम सत्य बना हुआ है। उन्होंने अपनी रचना में एकदम साफ कह दिया था कि जमींदारी ये जो प्रथा है तो जाना ही है, ये जाएगी, चली गई। उन्होंने अपनी रचनाओं में ये साफ लिखा कि भारत आजाद होगा, आजाद हुई। और जो उन्होंने उनके कुछ जो पात्र हैं, जैसे कोई ब्रोकर जो दलाल है, दलाली का जो सिस्टम था उस समय उन्होंने लिखा। और देखिए आज ब्रोकरों का जमाना है, सभी जगह वही बीच में रहकर पैसा कमा रहे हैं। ये जो ब्रोकिंग ब्रोकरिंग सिस्टम है उस समय उन्होंने लिखा। उस समय उन्होंने अपने उपन्यास में ऐसे दावत दिए मिल मालिकों को, राजनीतिज्ञों को, ऐसे दावत जो बिना मतलब के थे लेकिन काम वालों के लिए मतलब का था। देखिए ऐसे पार्टीज बाद में चलकर काफी फेमस हुए। यूँ ही दावत देना, लेकिन दावत के अंदर ही ऐसे लोगों से मिल मिलाव होना जिससे अपना कोई काम बनता हो, ये फिर एक ट्रेंड हुआ। हाँ, एक बात है, भारत का जो विभाजन है उसके बारे में उन्होंने, वो प्रेमचंद जी ने ये कभी नहीं सोचा था कि भारत विभाजित होगा। बाकी सभी बातें किसानों को जहाँ उन्होंने छोड़ा, प्रेमचंद जी ने 1936 में गोदान में जहाँ उन्होंने किसानों को छोड़ा, वो किसान की जो अवस्था है वो अब भी 140 साल बाद भी भारत में किसानों की अवस्था तस की मस नहीं हुई। किसान वहीं खड़ा है। बस फर्क इतना है कि वो पहले जमींदार के पांव के नीचे उसका सर था, अभी बैंक के लोन के नीचे उसका सर है। किसानों की जो बड़ी मात्रा में आत्महत्याएँ हो रही हैं वो यही जाहिर करती हैं कि भारत जो गांवों का देश था वहां हम किसानों की कहाँ खिदमत कर पा रहे हैं। आज इतनी सारी स्कीम्स आ गई हैं लेकिन किसान की अवस्था वहीं की वही है, जो अन्नदाता है उसकी अवस्था वहीं की वही है। गोदान आज भी करीब सभी यूनिवर्सिटीज में पढ़ाए जाते हैं, हिंदी में भी पढ़ाए जाते हैं, उर्दू में भी पढ़ाए जाते हैं। तो फिर ये प्रेमचंद जी की अपनी खासियत है कि, और उनकी जीवनी भी।
शायद ही कोई ऐसा लेखक हो जिसके जीवन के ऊपर जीवनी लिखी गई है, मतलब इतनी सारी जीवनी। एक तो उनकी पत्नी ने लिखी, शिवरानी ने लिखी प्रेमचंद घर में, फिर उनके पुत्र अमृत राय ने लिखी कलम का सिपाही, फिर मदन गोपाल ने कलम का मजदूर जीवनी भी लिखी गई। शायद प्रेमचंद के बाद निराला ही एकमात्र व्यक्ति हैं जिनके बारे में जीवनियां लिखी गई इतनी अधिक। और अगर आरोपों पर की बात की जाए, हर एक लेखक, कई लेखकों को उनके लेखन के बारे में आरोप लगाए जाते हैं उस समय के जो आलोचक हैं, और ऐसे होता है लेखकों के साथ, जैसे अज्ञेय जी को फेस करना पड़ा मुक्तिबोध के बारे में, निराला के बारे में, ऐसे कई होता है। कई बार ऐसा होता है यह आरोप उनके लिए अच्छा ही होता है, मतलब आरोप उनके साहित्यिक जीवन को और श्रेष्ठ बना देती है। प्रेमचंद के बारे में कहें तो उनके ऊपर आरोप ऐसे कम लगाए गए, सभी एकदम से प्रेमचंद जी के लेखन से एक तरह से सहमत ही थे, असहमति बहुत ही कम जाहिर होती है प्रेमचंद जी के बारे में। लेकिन फिर भी अगर कुछ हुआ तो ये कि उनके बारे में ये आरोप लगाया गया था कि वो घृणा पैदा करते हैं, मतलब कि किसानों की वकालत ही करते करते वो जमींदार और किसानों के प्रति जो भाव है वो घृणा का भाव पैदा कर रहे हैं। तो इसका उत्तर उन्होंने जीवन में घृणा का स्थान ऐसा एक लेख लिखकर उन्होंने किया कि घृणा जहाँ कर, किए किया जाना चाहिए वहाँ कर, करना चाहिए। ये जो घृणा नामक स्नेह के जैसे ही क्रोध, घृणा, ये सब जहाँ दिखाया जाना चाहिए वहाँ दिखाया जाना चाहिए, नहीं तो समाज में मुश्किलें पैदा हो जाती हैं। फिर उनके ऊपर ये भी आरोप लगाया गया कि उनकी कई रचनाएं इंग्लिश नॉवेल्स के कॉपी है, मतलब उन्होंने नकल किया है, ऐसा कई आरोप लगाए। वैनिटी फेयर का नकल है उनका उपन्यास, ऐसे कई आरोप लगाए गए। फिर उनके ऊपर एक बात है, उनके उपन्यासों को पढ़ते समय कई बार ऐसा लगता है कि कुछ ज़्यादा ही वर्णनात्मक हो गया है। आप ध्यान से देखेंगे तो कई पेजेस ऐसे हैं आपको लगेगा चलो हमें समझ में आ गया है, अब आगे बढ़िए आगे बढ़िए, ऐसे कहने का मन करता है। कई बार थोड़ा ज़्यादा ही वर्णनात्मक लगता है। कोई और लेखक लिखता तो शायद उसके कई पेजेस कम ही लिखते, उतना वर्णनात्मक है। लेकिन ये उस समय की परिस्थिति की मांग थी। देखिए, आज जब हम मीडिया इतनी सक्रिय है, आज के का जो पाठक है अपनी परिस्थिति के बारे में काफ़ी अवेयर है। आपको मीडिया के जरिए बहुत सी बातें अपने आप मालूम हो जाती हैं, तो जब आपको सूचना सूचना देने की जरूरत नहीं है। लेकिन उस समय की स्थिति क्या थी कि जब प्रेमचंद शहर की संस्कृति के बारे में लिखते हैं, वर्णन करते जाते हैं, गद्य एकदम वर्णनात्मक होता जाता है, तो पाठक को शहर के बारे में जानने का एक अवसर होता है वो, क्योंकि उस समय पाठक के सामने ऐसे अवसर बहुत कम थे।
शहर में क्या हो रहा है, राजनीतिक क्षेत्र में क्या हो रहा है, ये सब जानने के लिए उनकी ये वर्णनात्मक शैली काफ़ी सहायक सिद्ध हुई थी उस समय। तो ये भी प्रेमचंद के रचनाओं पर आप जब गहराई से जाएँगे, अफसोस की बात है उनकी कुछ कहानियाँ जो जैसे आप कहेंगे उनका कफन, पूस की रात, ठाकुर का कुआँ या फिर बूढ़ी काकी, ऐसी कुछ कहानियाँ ऐसी हैं जो एकदम हाईलाइटेड हैं और हम और उनका उपन्यास गोदान, तो इन सब में ही हमारा ध्यान ज़्यादा केंद्रित रहता है और हम मान लेते हैं कि वो किसानों के वक्ता थे, लेकिन इससे ज़्यादा उनकी दीर्घदृष्टि इतनी अधिक थी कि हमें चौंकाने लायक है। कई बातें हैं, आप जब उसे आप गहराई से उनकी रचनाओं को पढ़ेंगे तब देखेंगे, देखिए इंश्योरेंस की बातें, जो लाइफ इंश्योरेंस उस समय 1930s में उन्होंने बीमा कंपनी के बारे में बात कही और उन्होंने कहा कि मिल मालिक है जो, वो एकदम उनके कैरेक्टर में जो मिल मालिक है वो उसकी जिंदगी एकदम सही सलामत रहती है। किसान टूट जाता है, मजदूर टूट जाता है, लेकिन मिल मालिक का वहीं का वहीं रहना, ये बाद में हम देखते हैं। जो मिल मालिक है, जो ब्रोकर्स हैं, जो इंश्योरेंस कंपनीज हैं, उनका तो आना ही आना हुआ। ये प्रेमचंद ने शायद उस समय पता नहीं उन्हें कैसे ये सब मालूम हुआ कि ये सब भारत में होना ही होना है। तो आज हम थर्टी फर्स्ट जुलाई प्रेमचंद को सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो मेरा एक सविनय निवेदन है कि जो जो हमारे चैनल से जुड़े हैं, तो ये रिसर्च के लिए ओरिएंटेड चैनल है, तो कई अलग हिंदी के ना जो दूसरे सब्जेक्ट्स के हैं वो भी जुड़े हुए हैं, तो उन्हें भी प्रेमचंद को पढ़ना चाहिए। ट्रांसलेशंस अवेलेबल हैं आजकल। Premchand should be celebrated by everyone, ये हमारा आग्रह है। उनकी छोटी-छोटी कहानियां आप स्कूलों में पढ़ते हैं तो प्रेमचंद के बारे में तो सभी नाम तो सुन ही रखा होगा, तो अगर एक या दो कहानियां कम से कम प्रेमचंद की पढ़ लें तो अच्छा होगा, क्योंकि प्रेमचंद आज भी प्रासंगिक हैं। जो उन्होंने जीवन के बारे में जो यथार्थ लिखा वो आज भी वहीं का वहीं है। तो आशा करती हूँ आपको ये पसंद आया। तो अगली बार हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।
धन्यवाद।